साथियों वाइड लाइब कंजर्वेशन के इन सभी प्रयास में मुझे गुजरात के अपने लंबे अनुभव का भी लाब मिला है मैं जब गुजरात का मुख्यमंत्री था ता अपने लाइंस पर काम किया था भही मैंने सीखा कि किसी वन्य जीव को बचाने के लिए हम सिर्फ एक भौगोलिक दारे में सिमित नहीं रह सकते हमें इसके लिए स्थानिय लोगों और एनिमल के बीच एक रिस्ता बनाना होगा ये रिस्ता इमोशन का भी होना शाहिए और एकोनॉमी का भी होना शाहिए इसलिए गुजरात में हमने बन्य प्राणी मित्र कारकम चलाया शिकार जैसी गतिविजियों पर निग्रानी रखने के लिए ये विवस्ता शुरू की गई इसके लिए कैस रिवोर्ड भी रखा गया है हमने गीर के लाइंस के लिए एक रियेबिलिटेशन सेंटर भी खोला गीर खेत्र में हमने फोरेस्ट डिपार्टमेंट में महिला बिडगार्ड्स और फोरेस्टर्स की भरती भी की इसने लाइन है तो हम है हम है तो लाइन है कि भावना को निरंतर मजबूत किया आज आप भी देखते हैं कि घीर में अब टूरिजम का इको टूरिजम का बहुत बड़ा इको सिस्टिम बन चुका है साथ क्यों गीर में जो इनिशेटिव लिए गये हैं उसी तरह प्रोजेक्ट टायकर की सब्लता के भी कई आयाम है इससे टूरिज एक्टिविटी बढ़ी और हमने जो जागरुकता कारिकम चलाए उससे टायकर रिजोर्स में मैन एनिबल कांफ्रिक्स में भी भारी मात्रा में कमी आई बिग कैट्स की वजह से टायकर रिजोर्स में परेट्रकों की संख्या बढ़ी और इससे स्थानिय अर्थ ववस्ता को मजबूती मिली है बिग कैट्स की मोजूद्गी ने हर जगह स्थानिय लोगों के जीवन और वहां के इकोलोजी पर सकारात्मक असर डाला है साथियों कुछ महिने पहले भारत की बायोडावरसिटी को सम्रुद्ध करने के लिए हमने एक और एहम काम किया है दसकों पहले भारत से चीता बिलुप्त हो गया था हमें शांदार बिग कैट को नावीबिया और दक्षिन अपरिका से भारत लेकर आये हैं यह एक बिग कैट का पहला सफल्ट ट्रांस कॉंटिनेंटल ट्रांस लोकेशन है कुछ दिन पहले ही कुनो नेशनल पार्क में चार सुन्दर शावकों ने जन्म लिया है भारत की धर्ती से चीता करीब करीब पचरतार साल पहले बिलुप्त हो गया था यानि करीब करीब 75 साल बाद भारत की धर्पी पर किसी चीता ने जन्म लिया है यह एक बहुत ही शुप शुरुवात है यह इस बात का भी प्रमाण है कि बायो डाइबरसिटी की रक्षा और उसकी समृद्धी के लिए इंटरनेशनल कोपरेशन कितना महत्वपूर है